हेलो दोस्तों, welcome all. हाँ दोस्तों, M P N H M staff nurse and A N M का आपका आंसर की आ गया है। दोस्तों अभी सब कैंडिडेट्स के मन में ये क्वेश्चन है कि रिजल्ट कब आएगा, कॉमन मेरिट रैंक कब आएगी, Normalization कैसे होगा, कब होगा। तो दोस्तों Normalization कैसे होगा उसका पूरा मैंने डिटेल्ड वीडियो आपको अपलोड कर दिया है, आप देख सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक दे दूंगा, आप वहां से चेक कर सकते हैं। दोस्तों एएनएम में आपका कोई Normalization नहीं होगा, स्टाफ नर्स में दो शिफ्ट में पेपर हुआ है तो Normalization होगा। आइए दोस्तों इस वीडियो में डिटेल में देख लेते हैं कब आपका रिजल्ट आ सकता है, कॉमन मेरिट रैंक कब तक आ सकती है एंड कब तक आपका फाइनल मेरिट रैंक आ सकती है। तो आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। दोस्तों आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन स्क्रीन पर देख सकते हैं, आपका 30 एंड 31 जुलाई को एग्ज़ाम हुआ एंड पाँच दिन बाद 5 अगस्त को आपका आंसर किया गया, आज आपका आंसर किया गया। एंड दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया था, आपका ये जो वैकेंसी है ये थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च दो हज़ार थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च दो हज़ार बाईस तक के लिए ये वैकेंसी है कॉन्ट्रेक्चुअल। इसका रिक्रूटमेंट बहुत फास्ट होने वाला है दोस्तों। एंड जैसे कि पाँच दिन में आंसर किया गया एंड आपको पाँच अगस्त से बारह अगस्त तक आपको ऑब्जेक्शन रेस करने के लिए टाइम दिया गया है। तो दोस्तों जैसे ही बारह अगस्त का ऑब्जेक्शन रेस करने का कंप्लीट होगा, फिर दो से तीन दिन में उसको रिव्यू करके फाइनल आपका आंसर किया जाएगा। जैसे कि सी एच ओ में भी हुआ था, आपने जो ऑब्जेक्शन रेस किया था चार से पाँच क्वेश्चन पे, तो टोटल शायद नौ क्वेश्चन, सॉरी नौ क्वेश्चंस पे आपका आ, उन्होंने ऑब्जेक्शन रेज हुए थे और उस पर क्लैरिफिकेशन दिया गया था नौ क्वेश्चन पे। तो ऐसे ही आपका ऑब्जेक्शन रेज होने के दो से तीन दिन बाद आपका फाइनल आंसर्स आएगा। तो जैसे बारह तारीख को आपका ऑब्जेक्शन रेज हुआ था, तो अराउंड मान सकते हैं दोस्तों अठारह से उन्नीस तारीख तक हमारा फाइनल आंसर की आ जाएगा। जैसे ही फाइनल आंसर की आता है उसके बेसिस पे आपका Final Result बनता है। Normalization होके जो आपका रॉ मार्क्स आता है उसका Normalization होके आपका फाइनल मार्कशीट बनता है एंड कॉमन मेरिट रैंक बनता है। तो दोस्तों हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि तीस अगस्त, थर्टीएथ अगस्त तक आपका Final Result आ जाएगा with common merit rank after normalization. तो तीस अगस्त तक हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि आपका फाइनल आंसर की, final result, common merit rank and आपका आगे का प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। जैसे ही common merit rank and score card आया उसके बाद आपका मेरिट लिस्ट आना शुरू हो जाएगा दोस्तों। तो ये क्लियर कट दोस्तों ऑफिशियल नोटिफिकेशन के हिसाब से मैं बता रहा हूँ। बारह तारीख तक आपका ऑब्जेक्शन रेस करने का टाइम है। बारह तारीख के बाद आपका फाइनल आंसर किया जाएगा, जो भी ऑब्जेक्शन है उसका क्लैरिफिकेशन आ जाएगा। क्लैरिफिकेशन आने के बाद आपका फाइनल स्कोर कार्ड हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं तीस अगस्त तक आपका फाइनल स्कोर कार्ड आ जाएगा दोस्तों। तो मेरे साथ चैनल पर बने रहिए दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिए, क्योंकि जैसे ही कुछ नोटिफिकेशन आता है आंसर की मेरिट लिस्ट के रिगार्डिंग, Normalization के रिगार्डिंग, मैं आपको तुरंत नोटिफिकेशन दे दूंगा और आपके मोबाइल पर नोटिफिकेशन आ जाएगा दोस्तों।
साथ ही साथ आप Telegram पे फॉलो कर सकते हैं, वहाँ मैं सारे नए नोटिफिकेशन, सारी डिटेल्स डेली मैं GK, reasoning and basic nursing के क्वेश्चन शेयर कर रहा हूँ, ताकि आपका दोस्तों क्या होता है ना, हम ओपन करके एक, एक बार पढ़ते हैं, फिर बार बार सेकेंड टाइम पढ़ते हैं, थर्ड टाइम पढ़ते हैं, तो डेली डेली बेस पे आपकी नॉर्मल पढ़ाई होती रहेगी, आपको पढ़ने के लिए एकदम बैठना नहीं पड़ेगा यदि आप Telegram का चैनल ज्वाइन कर लेंगे। साथ ही साथ यदि आपको कुछ डाउट है, कुछ दिक्कत है तो Instagram पर मैसेज कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं, मैं अपना पूरा पोटेंशियल से आपको रिप्लाई करने का कोशिश करूंगा। बाकी दोस्तों अपना प्रिपरेशन जारी रखिए। अभी हमारे पास यूपीपीएससी है, यूपी एनएचएम का एग्ज़ाम है, सीएचओ का एग्ज़ाम, आप प्रिपरेशन जारी रखिए, मैं आपके साथ हूँ, आपसे पूरी डिटेल शेयर करता रहूँगा। ऑल द बेस्ट दोस्तों।